सो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल sp education and tricks पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हेनरी का नियम। तो हेनरी का नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्लास ट्वेल्थ का एक केमिस्ट्री का चैप्टर है और ये जो कि एग्जाम में हर साल पूछा भी जाता है, बोर्ड एग्जाम में। तो फ्रेंड्स, आज हम इसे बहुत ही मज़ेदार तरीके से पढ़ने वाले हैं, वो भी आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसे बढ़िया तरीके से पढ़ लेते हैं तो आपका जो कि कम से कम चार पाँच नंबर का ये पूछता ही है, तो ये हर साल बोर्ड एग्जाम में पूछता ही है। तो आज हम इसे बहुत ही मज़ेदार तरीके से पढ़ने वाले हैं, वो भी आसान तरीके से। बस आपको क्या करना है कि वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट को समझते हैं। तो इसमें हम पहले परिभाषा को नहीं देखेंगे, पहले हमारा कॉन्सेप्ट देखिए। कॉन्सेप्ट को समझ समझ जाएंगे तो इसका परिभाषा आप अपने आप से लिख लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट देखिए, इसमें हेनरी ने कहा क्या है। तो हेनरी ने कहा है कि मान लीजिए कि ये कोई बीकर है, ठीक है, ये हमारा कोई बीकर है, ठीक, और इसमें द्रव भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है? द्रव, लिक्विड है, ठीक है। अब देखिए, इसमें से हम इधर से कहीं से गैस लाते हैं, ठीक है, मान लीजिए ओ टू गैस है, ठीक है, या कोई भी गैस ले लीजिए। मान लीजिए हमने यहाँ से गैस लाई और इसमें डाल दिया, क्या किया, गैस को इसमें डाल दिया, तो क्या हुआ कि गैस इसमें मिलने लगेगा, ठीक है। तो हेनरी ने क्या कहा है कि उस, उन्होंने क्या कहा है कि जितना ही हम इस पर दबाव लगाएंगे, मतलब कि ये जो गैस है, मान लीजिए यहाँ से बंद है, ठीक है, तो जितना ही हम इस पर दबाव लगाएंगे, इसमें मान लीजिए गैस भरी हुई है पहले से ही, ठीक है, मान लीजिए इसमें गैस भी है और ये हमारा इसमें द्रव भी है, तो ठीक है, मान लीजिए कि इसमें हमारा जो कि द्रव भी है और गैस भी है, तो द्रव ये है और गैस इसमें आके मिल चुका है। अब इन्होंने कहा क्या है कि जब हम इस पर दबाव लगाते हैं, मतलब कि दाब डालते हैं, जितना ही हम इस पर प्रेशर डालेंगे उतना ही जो द्रव द्रव है उसी में गैस पूरी तरह से मिल जाएगा। मतलब कि जितना ही ज़्यादा हम प्रेशर डालेंगे उतना ही गैस जो कि द्रव में जो कि विलय हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो जितना ही हम इस पर प्रेशर डालते हैं उतना ही ये जो कि इसमें मिलेगा, मतलब कि इस पर हम ज़्यादा प्रेशर डालेंगे तो ये ज़्यादा पूरे बढ़िया तरीके से मिल जाएगा, और इस पर कम प्रेशर डालेंगे तो ये पूरा जैसे बढ़िया तरीके से नहीं मिलेगा। तो अगर ज़्यादा प्रेशर हम डालते हैं तो इसकी जो अणु है वो नज़दीक नज़दीक आ जाते हैं। मतलब कि मान लीजिए एक और बीकर है, ठीक है, ये एक और हमारा जो बीकर बना है। अब देखिए, अब इसमें यहाँ यहाँ पे हमारा द्रव है और यहाँ तक हमने इसको प्रेशर को यहाँ तक दबा दिया है, ठीक है, और इसमें द्रव भी है और गैस भी आ, गैस भी है, ठीक है। तो अब इस पर द्रव, अब देखिए इसके अणु जो हैं वो बहुत ही पास पास आ गए हैं। मतलब कि इन्होंने कहा है कि जब द्रव में हम गैस को वियोजित करते हैं, मतलब कि जब इसमें डालते हैं, द्रव में जब गैस डालते हैं तो उस पर जितना हम दबाव डालेंगे उतना ही वो अच्छी तरीके से उसमें मिल जाएगा, मतलब कि घुल जाएगा। और यही जो कि हेनरी ने हमारा नियम दिया है। तो चलिए अब इसको हम जो कि परिभाषा से देखते हैं कि कैसा हेनरी के नियम ने दिया है, ठीक है। तो देखिए अब हमने इसका परिभाषा जो कि लिख लिया है, तो देखिए परिभाषा से इसको हम मिलाते हैं कि हमने सही किया है या नहीं। तो देखिए स्थिर ताप पर, मतलब कि जो इसका ताप होगा वो स्थिर होगा, नियत होगा, ठीक है, इसे नियत भी बोल सकते हैं, मतलब कि इसमें ताप एकदम नियत होगा या स्थिर होगा। पर किसी द्रव में घुले, द्रव में घुले गैस का द्रव्यमान, ये जो द्रव है द्रव में घुले, घुले ये जो गैस है हमारा, इसमें घुले गैस का द्रव्यमान जो इसका भार होगा यम, उस पर आरोपित दाब के समानुपाती होता है। मतलब कि उस पर कहने का मतलब क्या है कि द्रव में, द्रव में जो कि गैस को घोला गया है उस पर आरोपित दाब, जितना हम उस पर दाब आरोपित करेंगे, मतलब कि बल लगाएंगे, वो उसके समानुपाती होगा। मतलब कि ये हमारे प्रेशर पे जो कि डिपेंड करेगा कि हम कितना इस पर प्रेशर लगा रहे हैं, वो उसी पे, उसी के समानुपाती होगा, ठीक है। जितना हम इस पे प्रेशर लगाएंगे उतना ही जो कि गैस द्रव में पूरा अच्छी तरीके से मिल जाएगा। तो हेनरी ने जो कि ये नियम दिया है। और देखिए अब इसका जो कि फॉर्मूला क्या होगा, तो क्या बोला है कि स्थिर ताप पर किसी द्रव में घुले गैस का द्रव्यमान, तो गैस का द्रव्यमान क्या होगा, स्मॉल यम से इसको प्रदर्शित करते हैं। और देखिए उस पर आरोपित दाब, दाब ये हमारा P हो गया प्रेशर, ठीक है, P से डिनोट करते हैं इसको और इसको M से डिनोट करते हैं। तो इसके समानुपाती होता है, समानुपाती या अनुपाते, ठीक है। तो इसको हम समानुपाती भी लिख सकते हैं और या यम बराबर भी लिख सकते हैं P, ठीक है। तो ये हमारा जो कि फॉर्मूला है। और देखिए यम बराबर, ठीक है, अब तो ये हो गया हमारा। अब देखिए यम बराबर इस इन्होंने कहा क्या है, देखिए यम अनुपात है पी, मतलब कि यम को, यम जब बढ़ेगा तो पी भी बढ़ेगा, ठीक है। अगर यम घटेगा तो पी भी घटेगा, मतलब कि जितना हम उस पर दाब लगाएंगे उतना ही प्रेशर, प्रेशर जब लगाएंगे तो उस पर दाब पड़ेगा, ठीक है। तो अब देखिए यम बराबर के, के तो हमारा नियतांक हो गया, ठीक है। यहाँ पे यच हम क्यों लगा रहे हैं, यच जो कि हेनरी का जो कि स्थिरांक है, ठीक है, के एच है हेनरी का स्थिरांक और पी से हमारा प्रेशर, तो ये भी हमारा जो कि एक फॉर्मूला बन गया, यम बराबर स्थिरांक और गुणे प्रेशर, ठीक है। तो हेनरी का स्थिरांक गुणे प्रेशर, तो ये आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए कह क्या रहा है कि स्थिर ताप पर द्रव में घुले गैस, स्थिर ताप पर मतलब किसका ताप है जो नियत है, एकदम स्थिर है, उसमें द्रव में घुले गैस, मान लीजिए O2 gas है, उस पर आरोपित मतलब कि द्रव में आरोपित दाब के समानुपाती होता है। मतलब कि जितना हम इस पर प्रेशर लगाएंगे वो उतना ही उसमें जो कि वियोजित घुलेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा जो कि हेनरी का लॉ, ठीक है। अब यम बराबर हमारा क्या हो जाएगा, यम बराबर, अब देखिए यम बराबर हमारा होगा घुली हुई गैस की मात्रा, ठीक है, जो हमारा गैस है द्रव्यमान, तो इसको हम लिखेंगे घुली हुई गैस की मात्रा। अब देखिए अब के एच क्या होगा हमारा, के एच बराबर हो जाएगा हमारा, के एच का मतलब क्या है कि हेनरी का स्थिरांक, हेनरी स्थिरांक। और देखिए और हमारा एक बचा हुआ है पी, तो पी से हो जाएगा हमारा प्रेशर, पी से प्रेशर, तो पी से हमारा हो जाएगा प्रेशर, इसका मतलब कि साम्य, साम्य मतलब नियत है, ठीक है, साम्य पर गैस का दाब, साम्य, साम्य अवस्था है, साम्य पर गैस का दाब, ठीक है। तो अगर आप इतना लिख देते हैं पेपर में तो आपको जो कि फुल मार्क्स दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको बस इतना ही लिखना है। तो अगर आप ये समझ जाते हैं तो आप इसे बिना देखे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक बार और मैं समझा देता हूँ आपको कि क्या हेनरी ने कहा क्या है कि जब हम द्रव में गैस को जैसे मिलाते हैं तो जब हम जितना हम उस पर प्रेशर डालते हैं उतना ही जो कि गैस द्रव में अच्छी तरीके से घुल जाता है या मिल जाता है। तो यही हेनरी ने कहा है कि स्थिर ताप पर किसी द्रव में घुले गैस का द्रव्यमान उस पर आरोपित दाब के समानुपाती होता है। यम अनुकरण पी या यम बराबर पी, यम बराबर के जो हो जाएगा के एच हमारा हेनरी स्थिरांक हो जाएगा और पी से हो जाएगा हमारा साम्य गैस का दाब, ठीक है, प्रेशर। तो हमने यहाँ पे उसको भी लिख दिया है। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको इसमें कहीं भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपके एक कमेंट से जो कि हमको हम बहुत ज़्यादा मोटिवेट होते हैं, जिससे हमको आपको और बढ़िया तरीके से समझाने के लिए प्रेरित हो जाते हैं। और फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी प्रकार के मज़ेदार वीडियोस लाते रहते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।